नमस्कार दर्शकों, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। अगर हम इस हथेली को एक नज़र करते हैं तो हथेली एक आयताकार दिखाई पड़ रही है। जब भी हमारी हथेली आयताकार होती है, ऐसे लोग शारीरिक मेहनत कम करते हैं और मस्तिष्क शक्ति के बदौलत या बोल के काम ज़्यादा करवाते हैं, इनका ज़्यादा काम होता है। अगर इस हथेली को एक नज़र करते हैं तो जो इसका कलर है बहुत ही सुंदर आभा लिए हुई है और जब भी हमारी हथेली का कलर इस तरह का आभा लिए हुए तेज होता है तो व्यक्ति का जो जीवन है आने वाला वो बड़ा सुखमय होगा। संघर्ष तो थोड़ी बहुत रहेगा, लेकिन आर्थिक मामले में बहुत सुंदर होने वाला है, इस और इंगित करता है। और ऐसे लोग जो लोग होते हैं, भले ही जीवन में अपने सहारे, अपने संघर्षों के सहारे आगे बढ़ते हैं, लेकिन अपने जीवन का पूरा लुत्फ ऐसे लोग उठाते हैं, पूरा आनंद उठा के ऐसे लोग चलते हैं। अगर हथेली में उंगलियों का हिसाब देखें तो निश्चित ही हमारी जो अनामिका फिंगर है, जिसको हम रिंग फिंगर कहते हैं, अच्छी खासी लंबी अवस्था में दिखाई दे रही है। इंडेक्स फिंगर से बड़ी दिखाई दे रही है, खड़ी दिखाई पड़ रही है। ये बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा व्यक्ति जो है यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी और यश पाने वाले होंगे। लेकिन अगर वर्तमान की बात करें तो इसका जो जड़ वाला भाग है, जिसको हम सूर्य का पर्वत कहते हैं, वो थोड़ा सा आपको अवकसित या दूषित अवस्था में जो है नज़र आ रहा है। इसमें बहुत सारे गौण रेखाएं या बड़ी रेखाएं भी एक दूसरे को काटती हुई नज़र आ रही हैं, जो ठीक नहीं माना जाता है। देखिएगा, वर्तमान का जो समय है इसको इंगित करती हुई आपका ये सूर्य पर्वत दिखाई दे रहा है। वर्तमान समय में छोटी-छोटी रेखाएं आपकी जो सफलता है उसको स्तर को जो है घटाती हुई दिखाई पड़ रही है। ऐसे में व्यक्ति वर्तमान में चाहे कितनी भी मेहनत कर ले, कितना भी परिश्रम कर ले, उस व्यक्ति को उस मेहनत का, उस परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पाता है। और चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, उसका पूर्ण रूप से विस्तार नहीं हो पाता है।
अगर सही दृष्टि से देखा जाए तो। जो इसमें अच्छे साइन भी बन रहे हैं, उन साइनों का कोई प्रभाव आपके जीवन में पड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और व्यक्ति की जो तरक्की होनी चाहिए थी, वो तरक्की जो है रुकी हुई सी महसूस हो रही है। लेकिन एक चीज अच्छी दिखाई दे रही है, यहाँ पे निम्न मंगल से निकलकर एक रेखा अगर आपको दिखाई दे रही हो उन पचासवें वर्ष में, सीधा निम्न मंगल से निकल रही है और सूर्य के पर्वत पे पहुंच रही है। निश्चित ही उस समय पर आपका सूर्य पर्वत पुष्ट और सुंदर अवस्था में आ जाएगा। और इस तरह राहु की रेखा के पहुंचने से सूर्य के गुणों में जो है निश्चित रूप से ये भी वृद्धि करेगा और इस पे भी उस वृद्धि का जो है प्रभाव पड़ेगा। और जब राहु की लकीर सूर्य पर पहुंचती है तो सूर्य के गुणों में वृद्धि तो करती ही है, साथ में इसका जो फलादेश निकलता है वो मान प्रतिष्ठा समाज में बनी रहेगी, इस चीज़ की ओर जो है ये इशारा करता है। और जो काम होते हैं व्यक्ति के जीवन में उनको विस्तार देता है। और कभी कभार सरकार द्वारा लाभ की प्राप्ति हो जाती है और यश में ये वृद्धि करेगी, इस और ये संकेत कर रही है। वहीं एक चीज़ और देखने को ये इस पे मिल रही है, मंगल से ही दो राहु की रेखाएं बिल्कुल पुष्ट अवस्था में नहीं है अभी, ये भी इसी का साथ दे रहे हैं। 49 ईयर में, उन पचासवें वर्ष में बुध की ओर जो है ले जाती हुई दिख रही है। ये उस समय जो है पूर्णता की स्थिति में आ जाएंगी और व्यापार में अपार सफलता या किसी वैज्ञानिक सफलता में निश्चित ही सहयोग करेगी। और यही जो राहु की रेखाएं हैं ये दो तरफा इनकम भी आपको निश्चित रूप से देंगी, क्योंकि आपके साथ में जो भाग्य की लकीर है वो भी बड़ी सुंदर और पुष्टता की ओर जा रही है, अच्छी है। ऐसे में डेफिनेटली एक जॉब और दूसरा बिजनेस या दो अलग-अलग इनकम सोर्स, एक डायरेक्ट इनकम और एक पैसिव इनकम, यानी कि एक मुख्य और दूसरी कम मेहनत वाली इनकम। और देखिएगा, जब धन और संपत्ति की बात करते हैं तो निश्चित ही भाग्य की जो लकीर है, जिसको हम शनि की लकीर कहते हैं, उसको देखना भी बहुत ज़रूरी होता है। वो मुख्य रेखा होती है। और इस तरह की लंबी भाग्य रेखा का होना जीवन में निरंतर प्रगति की ओर इशारा कर रही है।
आपकी भाग्य की लकीर चंद्रमा से निकलकर अपने स्व स्थान मानी स्व स्थान भाग्य रेखा का होता है शनि का क्षेत्र जारी है। ये बहुत परिश्रम कराती है। बयालीस से लेके पैंतालीस साल के बाद कहीं व्यक्ति को चैन मिलता है और पैंतालीसवें साल के आसपास ये भाग्योदय कराती है। और मैंने जो अपने रिसर्च में पाया है, ऐसी रेखा वाले व्यक्ति जब ये रेखा भी सुंदर अवस्था में हो और जहाँ पे ये पहुँच रही है वो स्थान भी सुंदर हो, पुष्टतम अवस्था में, बहुत ज़्यादा उभरा ना हो, बहुत ज़्यादा बैठा ना हो, इसमें इस तरह की बेवजह रेखाएं ना हो जैसे आपके शनि पर्वत पे है, तो व्यक्ति निश्चित ही बहुत सुंदर और अच्छा खासा अर्निंग करता है। लेकिन आपकी जो टाइमिंग है वो 49 से 50वें वर्ष में जो है ये बता रही है। आपका जो है शनि इस टाइम नेगेटिव अवस्था में है और शनि जब नेगेटिव अवस्था में आता है इस तरह, तो सबसे पहला काम करता है व्यक्ति को बेवजह की चिंता में डालता है। ऐसा व्यक्ति बेवजह की चिंता करता है। दूसरी बात, चाहे आप नौकरी कर रहे हो चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, उसमें अड़चन पैदा करता हो। और विशेषतर ये नौकरी का मालिक होता है, भाग्य स्थान का मालिक होता है, नौकरी का मालिक होता है, तो व्यक्ति को नौकरी करने में, नौकरी पाने में या नौकरी बदलने में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। यदि व्यक्ति किसी तरह नौकरी कर भी रहा हो, उसको उसका क्रेडिट, उसका श्रेय नहीं मिल पाता है और व्यक्ति का प्रमोशन नहीं हो पाता है। यदि प्रमोशन किसी कारण हो भी गया तो शनि के दुष्प्रभाव के कारण, शनि के नेगेटिव प्रभाव के कारण, नेगेटिव ऊर्जा के कारण समय पे जो है व्यक्ति का पैसा मिलना बंद हो जाता है, या मिलता भी है तो बहुत ज़्यादा कठिनाइयों और बहुत ज़्यादा जो है परिश्रम से व्यक्ति को मिलता है। ज़्यादातर मामलों में व्यक्ति की नौकरी में बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है, संघर्षों का सामना करना पड़ता है, मानसिक परेशानी थका देने वाली व्यक्ति के पास आ जाती है और व्यक्ति डेवलप नहीं कर पाता है। और दूसरी बात, अविकसित अवस्था में अगर राहु की रेखाएं भी जारी हों, जा तो ये पर्वतों पे रही है लेकिन स्पष्ट तरीके से नहीं है, गौण रेखाएं इनको काट रही है, तो व्यक्ति की जीवन रेखा को काट रही हैं, तो जीवन में अड़चने निश्चित तौर पे डालती हैं। भाग्य की लकीर को काटती हैं जिसको लक्ष्मी की रेखा कहती हैं, तो निश्चित ही आर्थिक मामले में ये परेशानी देती हैं। मस्तिष्क रेखा को काट रही हैं, निश्चित ही जीवन में जो है मानसिक परेशानियां ये देती ही देती है। लेकिन जिन पर्वतों पे पहुंच रही हैं उन पर्वतों का भी हिसाब किताब जो है अच्छा नहीं है। तो इस तरह से जो है उनमें जो है गुणों में वृद्धि नहीं कर पा रही है, तो उसका नेगेटिव प्रभाव ही जो है आपके पास पहुंच पा रहा है। और वहीं देखा जाए तो आपकी जो सूर्य की लकीर है कहीं ना कहीं जो है ये भाग्य की रेखा से आरंभ होती हुई दिखाई दे रही है और स्पष्ट स्थिति में, स्पष्ट और साफ सुथरी जब ये हो जाएगी तो इस भाग्य की लकीर में भाग्य की रेखा के गुणों में वृद्धि कर उसकी शक्ति निश्चित रूप से दुगनी कर देगी। और ये रेखा जितनी स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, आपकी उन्नति का क्षेत्र भी उतना ही विस्तृत और उन्नति भी उतनी ही अधिक होगी। उसके लिए दो शर्तें हैं, एक तो सूर्य की रेखा को स्पष्ट और सुंदर होना चाहिए, दूसरा जिस पर्वत पे ये पहुंच रही है वो पर्वत भी पुष्ट अवस्था में और सुंदर अवस्था में हो, तो जो काम आप करोगे, चाहे नौकरी करोगे चाहे बिजनेस करोगे, उस काम में निश्चित ही जो है फैलाव होगा, विस्तार होगा और आपको आपके काम का श्रेय मिलेगा, उसका क्रेडिट मिलेगा और जो अपॉर्चुनिटियाँ आपके पास आती हैं उसको आप कैश करा पाओगे, क्रेडिट करा पाओगे। क्योंकि वर्तमान समय में काम बनते बनते रह जाते हैं। अच्छी सी डील आपके हाथ में आई, आपकी योग्यता के कारण, आपकी क्वालिटी के कारण और आपकी जो है व्यक्तित्व के कारण, लेकिन आप उसको कैश नहीं करा पाते हैं, काम बनते बनते रह जाते हैं। उसका कारण जो है आपका सूर्य है। सूर्य आपका विस्तृत अवस्था में नहीं है। लेकिन आगे आने वाले समय में दो चीज़ें बता रहा है। एक तो उन पचासवें वर्ष में जो है दो स्रोतों से पैसा मिलेगा, दूसरा राहु के गुण तगड़े आ रहे हैं तो निश्चित ही जो है काम में फैलाव मिलेगा। तीसरा, सूर्य पे इस तरह से सुंदर वर्ग के निशान जो है बनते हुए नजर आ रहे हैं। देखिएगा, जब भी सूर्य पर्वत पुष्ट अवस्था में हो और उसमें आने वाली रेखाएं स्पष्ट अवस्था में आ जाएं और इस तरह के वर्ग के चिन्ह बने तो व्यक्ति धन, मान, यश, पद, प्रतिष्ठा तमाम चीजें पा लेता है और ऐसे व्यक्ति का निश्चित तौर पे अनेक शहरों में जो है मल्टीपल सिटी का बिजनेसमैन होता है, व्यापार ऐसे लोग करते हैं और कई बार तो इंटरनेशनल स्तर पे भी ऐसा लोग जो है बहुत बड़ी कंपनी के मालिक होते हैं, अपना व्यापार करते हैं। आपको जो है सूर्य का, शनि का, बृहस्पति का और कहीं न कहीं जो है नज़र दोष जो आपकी हथेली में साफ तौर पे दिखाई दे रहा है, जो आपकी पूरी डेवलपमेंट को रोके हुए है, उसका शानदार उपाय करने चाहिए, विधिपूर्वक उपाय करने चाहिए, तभी जीवन काल में जो है मन की इच्छा की पूर्ति होगी। क्योंकि जो शनि की रेखा है, जो आपकी भाग्य की रेखा है, उसको आप देखो कई रेखाएं काट रही हैं, गौण रेखाएं। ऐसे में व्यक्ति के पास पैसा तो आता है मगर हथेली में पैसा रुक नहीं पाता है, धन की हमेशा जो है कमी रहती है। और कई क्षेत्रों में तो ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति को जो है पैसा आते हुए भी पैसा बचता तो नहीं है, कर्जा ऊपर से चढ़ जाता है। तो ऐसी स्थिति आ सकती है। इसके लिए जो है शनि की जो रेखा है उसका उपाय करें। और जब शनि भी पुष्ट अवस्था में आ जाए, भाग्य स्थान भी सुंदर अवस्था में आ जाए, पुष्ट ना भी हो कोई बात नहीं, उभरा हुआ इतना ही रहे ठीक है, मगर ये निर्दोष हो जाए और भाग्य की लकीर सीधा इस पे मिले तो निश्चित ही व्यक्ति पर डे अर्निंग करता है और अच्छा खासा जो है धन व्यक्ति के जीवन में आता है और ऐसा व्यक्ति अच्छा खासा व्यापारी होता है, सुंदर व्यापार द्वारा जो है अपना जीवन यापन करता है। वहीं आप देखोगे जीवन की लकीर से निकल करके एक रेखा बुध की ओर जा रही है, लेकिन अभी प्रॉपर नहीं है, पूरी पहुंची नहीं है। जब ये पुष्ट अवस्था में सीधा जो है बुध की ओर जाएगी तो व्यक्ति को व्यापारिक गुणों में वृद्धि करेगी और व्यापार में अचानक धन लाभ देगी और उत्तम स्वास्थ्य आपका रखेगी। ये लाइन जो है इस ओर इशारा कर रही है। वैसे ये राजनीति की ओर भी ले जाती है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं से आप देखोगे तो शुक्र से भी संबंध रख रही है, लेकिन आपका सूर्य जो है अपुष्ट अवस्था में है, आपका बृहस्पति अपुष्ट अवस्था में है, तो इसलिए राजनीति की तो अभी बहुत दूर दूर से बात नहीं बन पा रही है, तो इसमें कहना जो है गलत होगा। वहीं आपकी देखें तो बुध की उंगली अच्छे खासी लंबी है। मनी मैनेजमेंट में, कम्युनिकेशन स्किल्स में व्यक्ति जो है बहुत सुदृढ़ होता है और ऐसा व्यक्ति निश्चित तौर पे व्यापारी होता है, क्योंकि इनका मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में जो है माहिर होते हैं। सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से प्रभावित करना है ये अच्छी तरह जानते हैं। अपनी बात को कब रखें, कैसे रखें, किसके सामने कौन सी बात रखें, ये व्यक्ति इस चीज़ को जानते हैं। दूसरे को सम्मोहित करने की शक्ति इनमें होती है। एक चीज़ कहें तो सेल्समैन के बहुत सुंदर गुण ऐसे व्यक्ति के अंदर होते हैं। और इस तरह से बुध पर्वत पे खड़ी रेखाएं हों तो व्यापारिक गुणों में व्यक्ति की वृद्धि देखी जाती है। और दूसरी बात अगर कहें तो ऐसा व्यक्ति एक से अधिक भाषाओं का जानकार भी होता है, अच्छा खासा जानकार होता है, योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाला व्यक्ति होता है, तीव्र मस्तिष्क का स्वामी होता है।
और व्यक्ति का जो व्यक्तित्व रहता है अपने आप में एक निखरता हुआ व्यक्तित्व दिखाई देता है, प्रभाव डालता हुआ व्यक्तित्व दिखाई देता है। सुंदर व्यक्तित्व, धनी व्यक्तित्व के ऐसे लोग मालिक होते हैं। एक नौजवानों की तरह सोच रखने वाले होते हैं, एक योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाले इंसान होते हैं और नई तरीके से नई दिशा की ओर सोचने वाले व्यक्ति होते हैं। हर चीज़ को जो है अच्छाई से बुराई से बड़ा अवलोकन करके उस चीज़ का फिर उस चीज़ को जो है अपनाते हैं जीवन काल में। लेकिन यहाँ पे देखा जाए जो आपका बृहस्पति का ग्रह है वो थोड़ा सा आपका अगर देखा जाए कहीं ना कहीं तो साधारण अवस्था में बैठा हुआ है। ये धन का भी ग्रह माना गया है। यदि धन का ग्रह साधारण अवस्था में बैठता है तो निश्चित ही जातक के अंदर थोड़ी सी साधारणता आती हुई दिखाई देती है। सामान्य व्यक्तित्व गुरु आपको दे रहा है। हाँ, हंसमुख स्वभाव जो है रहने वाला है और देखा जाए तो दयालु होंगे, परोपकारी होंगे। आर्थिक पक्ष ठीक ठाक रहेगा, बहुत डाउन भी नहीं रहेगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में सदा झुकाव रहेगा और स्वतंत्रता और नेतृत्व की चाह बनी रहेगी। लेकिन बड़ों का जो पद से बड़े हों या कहीं उम्र से बड़े हों, थोड़ा साथ मिलने के लिए ज़्यादा कोशिश आपको करनी होगी। इस और जो है ज़्यादा इशारा कर रहा है। और धन का ग्रह ये है तो धन के ग्रह के पुष्ट होने पर ही धन की अच्छी खासी प्राप्ति जो है ऐसे लोगों को होती है। दूसरा अगर हम बात करें, आपकी जो अंगूठा है एक लचीला अंगूठा है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाले व्यक्ति हैं। पहला पोरवा अच्छा खासा बड़ा है, इच्छा शक्तियाँ बहुत अच्छी हैं और जीवन में अगर इच्छा शक्ति हो तो ही व्यक्ति जो है उनकी पूर्ति के लिए अपने जीवन को उस तरह ढालता है और उन वस्तुओं की प्राप्ति कर पाता है। तर्क की शक्ति बहुत सुंदर है, एक लॉजिकल तरीके से अपने तर्क को रख सकते हैं। बीच में बहुत सुंदर योग का चिन्ह जो है बनता हुआ नजर आ रहा है। अपने जीवन काल में अपने घर का सुख निश्चित ही जीवन काल में मिलेगा और 50 प्लस के बाद ही आपको अपने घर का सुख मिलेगा। उससे पहले बहुत बड़े योग जो है बनते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। थोड़ा भावुक किस्म के होंगे और देखा जाए तो नाजुक हृदय के व्यक्ति यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं। अनुशासन प्रिय भी लग रहे हैं। तहजीब से रहना, तहजीब से जो है चीज़ों को देखना आपको अच्छा लगता है। इसके नीचे के भाग को देखें, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं, कुछ ज़्यादा उभरा हुआ है।
और बृहस्पति थोड़ा कम उभरा हुआ है, तो थोड़ा सा जो है ये नेगेटिव है। वैसे भौतिक सुख सुविधाएं जीवन काल में अच्छा रखेगा, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा और परिवार का भरपूर साथ जो है यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है कि आने वाले समय में ऑटोमेटिक ही परिवार का जो है अच्छा खासा साथ मिलेगा। अपनी पर्सनालिटी को निखार के रखेंगे, सज धज के रहेंगे और अपने को मेंटेन करने की जो है आदत और ग्लैमर और चमक होगी, जो टेंडेंसी है वो आप में जो है बनी रहेगी। और अगर जो है यहाँ पे करियर की बात करें तो देखिएगा जिस तरह से शुक्र का पर्वत उठा हुआ बेहतर स्थिति में दिखाई दे रहा है, उस हिसाब से विज्ञापन के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में या सजावट के क्षेत्र में, या अपना काम करो तो रेडीमेड कपड़ों के कारोबार में या ब्यूटी इंडस्ट्री में जो है शुक्र के हिसाब से बढ़ोतरी यहाँ पे दिखाई दे रही है। निम्न मंगल की ओर चले, निम्न मंगल थोड़ा ज़्यादा उभरा हुआ दिखाई दे रहा है, एनर्जेटिक स्वभाव अच्छा रहेगा, पराक्रमी होंगे और कहीं ना कहीं देखा तो थोड़ा सा हल्के रूप में जो है क्रोधी स्वभाव भी रह सकता है, कन्फ्यूजन की हल्की स्थिति रह सकती है, डिसीजन लेने की क्षमता में थोड़ा असर डालता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आपकी जीवन की रेखा को देखें तो जीवन की रेखा सीधा जो है केतु पर्वत की ओर आती हुई दिख रही है, थोड़ा जीवन में उतार चढ़ाव ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे एक चीज़ केतु पर्वत पे दिखाई दे रही है कि एक मछली का शानदार चिन्ह बनाते हुए ये दिख रही है। देखिएगा, मछली आपकी हथेली में कहीं पे भी हो, ये जो चिन्ह होता है ये बड़ा शुभ माना जाता है। और विशेषतर अगर केतु पर्वत पे हो तो ऐसा व्यक्ति जो है धार्मिक प्रवृत्ति का होता है, अध्यात्म के क्षेत्र में अच्छा खासा उन्नति करता है। क्यों? क्योंकि जो हमारा राहु, ये केतु का पर्वत होता है ना, केतु का पर्वत को निर्वाण का पर्वत माना जाता है। अगर निर्वाण के पर्वत पे मत्स्याकार हो, भगवान विष्णु ने एक बार मत्स्य रूप लिया था, इसीलिए मछली का जो चिन्ह होता है उसको जो है अच्छा माना जाता है। और सबसे पहला काम मत्स्य का चिन्ह करता है, व्यक्ति को क्रिएटिव बनाता है। दूसरा काम ये मछली का चिन्ह करता है, जिस ग्रह में बैठता है, जिस रेखा में बैठता है, उसके गुणों में बढ़ोतरी कर लेता है, उसके शुभ गुणों को बढ़ा लेता है। तो आपका ये तो क्षेत्र पे जो है मछली का चिन्ह है, ये आपको क्रिएटिव बना रहा है, धार्मिक प्रवृत्ति का होंगे और कहीं ना कहीं जो है अध्यात्म में जो है रुचि रहेगी, अध्यात्म में प्रोग्रेस करेंगे। अब दूसरा इसका अगर पहलू देखें, इसका जो मुंह है वो सीधा जाके मिला हो तो बुद्ध की ओर है, और उन पचासवें वर्ष में जो है राहु की रेखाएं भी बुद्ध की ओर जाती हुई दिख रही हैं।
और बुध उस टाइम अगर पुष्टतम अवस्था में आता है, सुंदर अवस्था में आता है, तो दो तरफ से निश्चित ही जीवन काल में तीन तरफ से, एक जो है आपकी जो है बिजनेस लाइन भी वहीं जा रही है, व्यापार में अच्छा खासा लाभ होगा, अच्छी खासी वृद्धि होगी और सूर्य का पर्वत अच्छा रहा है, बहुत सुंदर हुआ और सूर्य की लकीर भी सुंदर हो गई, तो निश्चित ही उन्नति का क्षेत्र बढ़ेगा और आपका बिजनेस एक शहर में नहीं कई शहरों में जो है होने वाला है, ये निश्चित है, क्योंकि दो तीन तरह से जो है इसमें प्रभाव पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, थोड़ा जीवन रेखा के हिसाब से जीवन काल में थोड़ा उतार चढ़ाव जो है बना रह सकता है। मस्तिष्क रेखा को देखें तो इस तरह से आ रहे हैं जी, और छोटी छोटी रेखाएं वर्तमान में काट रहे हैं। देखो, जब भी मस्तिष्क रेखा को छोटी छोटी रेखाएं काटती हैं, एक तो थोड़ा बहुत ये मानसिक परेशानी देती है, व्यक्ति किसी चीज़ के बारे में गहराई से ज़्यादा सोचता है और चिंता के भाव को जगाती है। दूसरा, मस्तिष्क रेखा को गौण रेखाएं काटे, सूक्ष्म रेखाएं काटे, तो थोड़ा धन में जो है व्यक्ति की हथेली में धन रुकता नहीं है, चाहे कितना भी आ जाए, धन में ये कमी का संकेत होता है। लंबी रेखा का होना अच्छा माना जाता है, व्यक्ति का बौद्धिक स्तर को बताती है कि सुंदर बौद्धिक स्तर का व्यक्ति स्वामी है। दूसरा, चंद्रमा पे आ रही है तो क्रिएटिव होता है व्यक्ति, क्रिएटिविटी व्यक्ति की बहुत सुंदर होती है, क्रिएटिव होंगे। और लंबी और हवाई यात्रा का निश्चित रूप से आपको जीवन काल में या तो मौके मिले होंगे या अब मिलेंगे, पर अच्छी यात्रा का आपको जीवन काल में मौके मिलेंगे। ये चीज़ आपकी जो है ये मस्तिष्क की रेखा बताती हुई नजर आ रही है यहाँ पे। अब हम जो है थोड़ा हृदय रेखा की बात करें। देखो, हृदय रेखा इस तरह से जा रही है और गुरु पे जा रही है। गुरु थोड़ा दुर्बल अवस्था में है, लेकिन गुरु पे अगर कोई रेखा पहुंचती है उसकी जो लक्षण होते हैं, फल होते हैं, वो भी अच्छे होते हैं। यदि गुरु पे हृदय रेखा पहुंचे, हृदय का मतलब होता है व्यक्ति का हृदय, तो हृदय की रेखा अगर पहुंचती है व्यक्ति दृढ़ निश्चयी होता है और आदर्शवादी जीवन जीता है। मगर छोटी छोटी रेखाएं काट रही हैं, थोड़ा रिश्ते के प्रति सजग रहना चाहिए। ऐसे में व्यक्ति तो अपने हिसाब से चाहे कितना भी अच्छा कर ले, सामने वाला यही सोचता है कि ये व्यक्ति केवल अपने लिए ही सोचता होगा। तो थोड़ा इस ओर जो है थोड़ा ध्यान रखें। अगर आपका हम ऊपरी मंगल को देखते हैं तो व्यक्ति दृढ़ निश्चयी है और साहसी है, पराक्रमी है और एनर्जेटिक स्वभाव का व्यक्ति है। जीवन में कैसी भी परिस्थिति आए घबराने वाला व्यक्ति नहीं है, मन व्यक्ति का अडिग रहता है और उस परेशानी का, उस परिस्थिति का सॉल्यूशन होगा ये व्यक्ति के मन में रहता है और उस सॉल्यूशन को ढूंढने की ताकत रखता है।
ये बहुत सुंदर जो है साइन आपकी हथेली में है, अच्छा ग्रह है। और सबसे खूबसूरत ग्रह की ओर चलें जिसको हम कहते हैं मन का ग्रह, जो है चंद्रमा। चंद्रमा से एक रेखा ऊपर की ओर आ रही है, ये जा रही है आपकी जो भाग्य की लकीर है उससे मिलती हुई नजर आ रही है। ऐसे में ये अगर जो है चंद्रमा से ये सॉरी जीवन की लकीर से मिल जाती है जिस ओर ये जा रही है, और उन पचासवें वर्ष में जो है ये रियल मिलेगी, तो निश्चित ही एक्सपोर्ट इंपोर्ट में और शिपिंग में, फूड बिजनेस में, टूर एंड ट्रेवल्स में और ट्रांसपोर्ट में अगर आप जो है अपना काम करें तो कामयाबी जो है यहाँ पे मिलती हुई दिखाई दे रही है। वहीं इस पर्वत की बात करें तो जिसका चंद्रमा खूबसूरत होता है, व्यक्ति भी बहुत सुंदर होता है और सुंदर ही नहीं सुंदर कल्पनाओं को करने वाला होता है, क्योंकि ये कल्पना का ग्रह कहा जाता है। ऐसा व्यक्ति छल कपट से दूर रहता है और सकारात्मक सोच का मालिक होता है। मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। शरीर में कितनी भी समस्या हो मन मजबूत रहने वाला है, ये आपका चंद्रमा यहाँ पे कह रहा है। चंद्रमा अगर मजबूत होता है तो पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहता है। आपका शरीर का हार्मोनल सिस्टम बहुत सुंदर रहेगा और बढ़िया रहने वाला है। चंद्रमा आपका सुंदर है, क्रिएटिव रहेंगे। चंद्रमा बढ़िया है आपका, अगर माँ होंगी तो माँ का अच्छा खासा जो है आपको सुख मिलेगा। आपका चंद्रमा बहुत बेहतर है, बहुत सुंदर अवस्था में दिखाई दे रहा है, मजबूत है। जीवन में महिलाओं का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा, ये आपका चंद्रमा बताता जो है नजर आ रहा है। अगर वर्तमान समय को देखें, वर्तमान समय में संघर्ष भी चल रहा है, आर्थिक रूप से भी संघर्ष चल रहा है और वैसे भी संघर्ष चल रहा है, मानसिक रूप से भी संघर्ष चल रहा है। अपॉर्चुनिटी तो आती है मगर अपॉर्चुनिटी को आप कैसे नहीं करा पाते हैं। आगे का भविष्य देखें तो आप बिजनेस की ओर जाएंगे और उन पचासवें से पचासवें वर्ष के बीच में, इन उन पचास पचासवें वर्ष में बहुत सुंदर जो है बिजनेस के आपके योग बन रहे हैं। और लगन और मेहनत से सही दिशा में अगर काम करें तो व्यक्ति इंटरनेशनल स्तर नहीं तो अपने ही देश में कई शहरों में व्यक्ति की बिजनेस फैलेगा। ये जो है आपकी हथेली जो है इंगित कर रही है। अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख व्यक्ति को मिलेगा। और किस चीज़ का बिजनेस करना है ये आपका जो है कहीं ना कहीं शुक्र का जो क्षेत्र है उस क्षेत्र के अनुसार अगर देखा जाए तो विज्ञापन है, संगीत है, सजावट है, रेडीमेड है, कपड़े हैं, उनका व्यापार है, ब्यूटी ब्यूटी इंडस्ट्री है इसमें। और अगर इसमें जाए, चंद्रमा आपका मजबूत है, यही दो ग्रह जो है आपके बिजनेस की ओर ले जा रहे हैं। अगर चंद्रमा की तरफ से देखा जाए तो फूड बिजनेस हुआ, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हुआ, शिपिंग हुआ, टूर एंड ट्रेवल्स हुआ या ट्रांसपोर्ट हुआ, इन चीज़ों में अच्छा खासा जो है आपका कामयाबी को और ये इशारा कर रहा है। अगर देखा जाए, मैंने आपकी हथेली का पूर्ण विश्लेषण आपको बता दिया है, इसके बाद भी कुछ रहता है तो चिंता न करें, मुझे व्हाट्सएप पे लिखें, मैं आपके हर क्वेश्चन का जवाब दूंगा। और साथ में मैं आपको उपाय भेज रहा हूँ, उन उपायों को विधि के अनुसार करिएगा। कहीं पे कोई कन्फ्यूजन लगे तो मुझे व्हाट्सअप कर लीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा। जब उपाय जो है सही ढंग से किए जाएंगे और आपके ये सारे ग्रह मजबूत और सुंदर अवस्था में आएंगे और जो लकीरें अभी अपूर्ण अवस्था में हैं या जो शनि की रेखा, भाग्य की रेखा, जिसको पैसों की रेखा कहते हैं, दोष रहित तो हो जाएगी, तो जीवन में निश्चित ही जो है धन की वृद्धि होगी, धन धान्य से संपूर्ण रहेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो के साथ फिर उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।